आज हम gal operon यानी galactose operon को डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन जान लेते हैं। gal operon एक प्रोकैरियोटिक operon है जो कि galactose के मेटाबॉलिज्म में जो एम्फीबोलिक पाथवे है उसके लिए एंजाइम्स को कोड करता है। ये जो एम्फीबोलिक पाथवे है ये दोनों ही प्रोसेसेस में इन्वॉल्व है, यानी कैटाबॉलिक प्रोसेस और एनाबॉलिक प्रोसेस। कैटाबॉलिक प्रोसेस में यूडीपी galactose convert हो जाता है यूडीपी ग्लूकोज में और कार्बन और एनर्जी सोर्स की तरह यूज़ होता है। और एनाबॉलिक पाथवे में यूडीपी ग्लूकोज जो है वो कन्वर्ट हो जाता है यूडीपी galactose में और जो कि फॉर्म करता है लिपोपॉलीसेक्राइड को, जो कि सेल वॉल का कंपोनेंट है प्रोकैरियोट्स में। इसके बाद हम समझेंगे कि स्ट्रक्चर ऑफ galactose operon क्या होता है। इसमें स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम देख रहे हैं दो ऑपरेटर्स प्रेजेंट होते हैं, ओ ई जिसको कि ऑपरेटर एक्सटर्नल जो कि minus sixty point five position पे प्रेजेंट होता है, दूसरा है ऑपरेटर इंटरनल जो plus fifty three point five position पे प्रेजेंट होता है। इसके अलावा इसमें दो ओवरलैपिंग प्रमोटर्स होते हैं, पी वन और पी टू। ये पी वन और पी टू अपोजिट फेस में प्रेजेंट होते हैं, यानी ये अपर फेस में है और ये लोअर फेस में है। जो पी वन है उसका transcription start site plus one है और जो पी टू है उसका transcription start site minus five होता है। इसके अलावा इसमें एच बी एस यानी histone unit binding site present होती है जो कि हमारी प्लस सिक्स पॉइंट फाइव पोजीशन पे प्रेजेंट होती है। इसके अलावा इसमें एक्टिवेशन एक्टिवेटर सीक्वेंसेस प्रेजेंट होते हैं जो minus forty one point five position पे प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद इसमें चार स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट हैं। पहला है gal E, gal T, gal K और gal एम। इन ये जो स्ट्रक्चरल जीन्स हैं ये डिफरेंट एंजाइम को एनकोड करते हैं जो कि galactose के मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहले gal ई, ये यूडीपी galactose फोर एपिमरेज को कोड करता है। Gal T galactose one phosphate uridylyl transferase को कोड करता है। gal के गैलेक्टोकाइनेज को और gal एम म्यूटारोटेज को एनकोड करता है। इसका मेटाबॉलिक पाथवे समझ लेते हैं। सबसे पहले तो जो galactose का कैटाबॉलिज्म है उसमें या तो वो जो galactose है वो इंपोर्ट होता है सेल में परमिएजेस के द्वारा, या फिर जो डाइसेक्राइड का मेटाबॉलिज्म यानी कैटाबॉलिज्म होता है सेल में उसके द्वारा हमारा galactose जनरेट होता है। इसके बाद जैसे कि लैक्टोज मेटाबॉलिज्म में गैलेक्ट बीटा डी galactose generate होता है बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम साइडेज एंजाइम की हेल्प से। ये जो हमारा galactose मेटाबॉलिज्म है इसमें बीटा डी galactose यूज़ नहीं होता, हमेशा अल्फा एनोमर ऑफ galactose ही यूज़ होता है। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला एंजाइम जो यूज़ होता है वो है gal एम।
म्यूटारूटेज। इसके बाद ये अल्फ़ा डी गैलेक्टोज कन्वर्ट हो जाता है गैलेक्टोज वन फॉस्फेट में काइनेज की हेल्प से। उसके बाद यूडीपी गैलेक्टोज में कन्वर्ट हो जाता है ट्रांसफरेज गैल टी की हेल्प से। ये यूडीपी गैलेक्टोज जो है वो सेल वॉल का कंपोनेंट फॉर्मेशन में हेल्प करता है और इपीमरेज एंजाइम की हेल्प से ये यूडीपी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि कार्बन सोर्स की तरह एक्ट करता है, कार्बन और एनर्जी सोर्स की तरह। तो यहाँ पे ये जितना भी हमारे प्रोसेसेस हैं ये इंटरचेंजेबल हैं। ये इस यूडीपी जो ग्लूकोज है ये एपीमरेज की हेल्प से वापस से यूडीपी गैलेक्टोज में कन्वर्ट हो सकता है। नेक्स्ट है हमारा जो लैक, जैसे कि लैक operon है, जो कि इसमें कि बीटा गैलेक्टोसाइडेज जो एंजाइम है वो फॉर्म करती है बीटा डी गैलेक्टोज को। तो जो ये लैक मेटाबॉल लैक्टोज मेटाबॉलिज्म का पाथवे है और जो गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म का पाथवे है, ये इसके बीच में जो म्यूटार्यूटेज जो एंजाइम है जो कि गैल एम जीन एनकोड करता है, ये एक कॉमन लिंक है between two metabolic pathways of galactose and lactose. Next हमारा जीन है गैल आर जीन। ये हमारे जो गैल, gal operon है उससे वो, क्योंकि वो सारे लिंक्ड जीन्स हैं, लेकिन गैल आर जीन इनमें अनलिंक्ड रहता है, ये लिंक्ड जीन नहीं है operon का। ये रिप्रेसर को कोड करता है जो कि रिप्रेस कर देते हैं galactose operon को। अब नेक्स्ट हम समझेंगे कि gal operon का रेगुलेशन कैसे होता है। Galactose operon का रेगुलेशन चार प्रकार से होता है, फोर टाइप से होता है, जिसमें फर्स्ट है gal R mediated DNA loop formation and repression. इसमें गैल आर जीन टेट्रामरिक रिप्रेसर का फॉर्मेशन करता है जो कि दोनों ऑपरेटर्स यानी ओ ई और ओ आई से बाइंड कर जाता है। ये प्रोसेस हमेशा हिस्टोन लाइक प्रोटीन और super coiled DNA with operators at same face इनकी प्रेजेंस में होता है। जब दो ऑपरेटर बाइंड कर जाते हैं गैल आर रिप्रेसर से, तो वो एक डीएनए लूप का फॉर्मेशन करते हैं जिसको कि रिप्रेसोसोम भी कहा जाता है। और इस लूप के फॉर्मेशन की वजह से आरएनए पॉलीमरेज प्रमोटर से बाइंड नहीं कर पाती और क्या करती है, ओपन कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेशन को इनहिबिट करती है, जिसकी वजह से स्ट्रक्चरल जीन्स वो ट्रांसक्राइब नहीं हो पाते और हमारा operon जो है वो स्विच ऑफ हो जाता है। इसको हम यहाँ पे डायग्राम से समझते हैं। जैसे हमारा गैल आर रिप्रेसर डायमर के फॉर्म में होता है, पर जब वो दोनों ही ऑपरेटर्स से बाइंड कर जाता है तो हिस्टोन प्रोटीन और सुपर कॉइल डीएनए की प्रेजेंस में वो एक टेट्रामर का फॉर्मेशन कर लेता है जो आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। इसकी वजह से दोनों ही प्रमोटर्स ब्लॉक हो जाते हैं और ट्रांसक्रिप्शन स्विच ऑफ हो जाता है स्ट्रक्चरल जीन्स का।
अब नेक्स्ट हम समझेंगे कि सेकेंड टाइप क्या है रेगुलेशन का। सेकेंड टाइप है जब गैल आर जो रिप्रेसर है वो बाइंड कर जाए ऑपरेटर ओ ई यानी एक्सटर्नल ऑपरेटर से माइनस सिक्सटी पॉइंट फाइव पोजीशन पे। इस केस में जो प्रमोटर पी वन है उसका ट्रांसक्रिप्शन ऑफ हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो आरएनए पॉलीमरेज है वो इस प्रमोटर की साइड से ओपन प्रमोटर कॉम्प्लेक्स नहीं बना पाती, क्योंकि जो आरएनए पॉलीमरेज का अल्फ़ा सीटीडी पार्ट है वो कनेक्ट नहीं हो पाता आरएनए पॉलीमरेज होलो एंजाइम से। इसको क्योंकि उसका कांटेक्ट नहीं हो पाता है आरएनए पॉलीमरेज होलो एंजाइम से, तो इस प्रोसेस को हम कॉन्टैक्ट इनहिबिशन ऑफ पी वन भी कहते हैं। दूसरा, ये जब gal R repressor operator external से बाइंड होता है तब ये एक्टिवेट कर देता है पी टू प्रमोटर को, जिसकी वजह से लो या बेसल लेवल पे स्ट्रक्चरल जीन्स जो हैं उनका ट्रांसक्रिप्शन होता है। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं इस डायग्राम की हेल्प से, जैसे कि डायमर है गैल आर का, उसने ऑपरेटर ओ ई ओ एक्सटर्नल पे बाइंड किया तो पी वन पे जो आरएनए पॉलीमरेज है वो उसका अल्फ़ा सीटीडी पार्ट जो है वो ऑपरेटर ओ ई से जाके अटैच होगा, पर क्योंकि उसका पी वन से कनेक्शन नहीं हो पाएगा, कांटेक्ट नहीं हो पाएगा, इसकी वजह से हमारा जो है वो कांटेक्ट एक्टिवेशन जो है वो स्टॉप हो जाएगा, यानी नहीं हो पाएगा। इसको हम कांटेक्ट इनहिबिशन भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा जब गैल आर जीन जो है वो उसका डायमर ऑपरेटर एक्सटर्नल से बाइंड होगा तो जो पी टू पे जो प्रमोटर है उस, क्योंकि उसका ऑपोजिट फेस में वो प्रमोटर प्रेजेंट है पी टू, तो आरएनए पॉलीमरेज का अल्फ़ा सीटीडी जो पार्ट है उसका कांटेक्ट हो जाएगा आरएनए पॉलीमरेज से, जिसकी की वजह से कांटेक्ट एक्टिवेशन हो जाएगा और ट्रांसक्रिप्शन ऑन हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा जब ये जो गैल आर रिप्रेसर है ये डायमर फॉर्म में ओ आई से बाइंड करे, यानी ऑपरेटर इंटरनल से बाइंड करे, तो इस केस में कोई भी रिप्रेशन नहीं होता, यानी ट्रांसक्रिप्शन ऑफ नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो ऑपरेटर इंटरनल है उसमें एंटी पॉज सीक्वेंसेस प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से जो ट्रांसक्रिप्शन है स्ट्रक्चरल जीन्स का वो पॉज यानी स्टॉप नहीं होता है। नेक्स्ट अब हम इसमें समझेंगे कि जो गैल operon है उसका इंडक्शन कैसे होता है बीटा गैलेक्टोज की प्रेजेंस में। अगर बीटा गैलेक्टोज चाहे वो अल्फ़ा फॉर्म में हो चाहे वो बीटा फॉर्म में हो, मीडिया में मीडियम में ज़्यादा है तो वो क्या करेगा, रिप्रेसर जो डाइमर है उसकी एलोस्टेरिक साइड से जाके बाइंड करेगा, उसमें कन्फर्मेशनल चेंज करेगा, जिसकी वजह से जो हमारा रिप्रेसर है वो आरएनए पॉलीमरेज या डीएनए से जाके बाइंड नहीं कर पाएगा और operon जो है वो स्विच ऑन हो जाएगा, यानी operon इंड्यूस हो जाएगा।
लेकिन डीएनए लूपिंग के केस में क्या होता है, जब लूप का फॉर्मेशन हो जाता है तो सबसे पहले बीटा जो galactose है वो क्या करेगा, गैल आर और गैल आर में जो टेट्रामर बने हैं उनको ब्रेक करेगा, जिससे दो फॉर्म्स में वो कन्वर्ट होगा। पहला गैल आर और ओ ई का बाइंडिंग फॉर्म, दूसरा गैल आर और ऑपरेटर इंटरनल के बाइंडिंग डाइमर्स। क्यों जब क्योंकि जब ये वाली कंडीशन होगी तब पी वन रिप्रेस्ड रहेगा और पी टू एक्टिवेटेड रहेगा, क्योंकि गैल आर और गैल ऑपरेटर इंटरनल जो है वो कभी भी उसकी वजह से रिप्रेशन नहीं होता। लेकिन जब गैल आर और ऑपरेटर एक्सटर्नल बाइंड होता है तो पी वन रिप्रेस्ड रहता है और पी टू एक्टिवेटेड रहता है। इसके बाद गैल आर और ऑपरेटर इंटरनल डिसोसिएट होंगे अल्फ़ा डी galactose की हेल्प से, और लास्टली गैल आर और ऑपरेटर एक्सटर्नल डिसोसिएट होंगे और पी वन भी एक्टिवेट हो जाएगा, यानी प्रमोटर फर्स्ट भी एक्टिवेट हो जाएगा। ये हमारा थर्ड टाइप था रेगुलेशन ऑफ gal operon का। अब ये हमारा फोर्थ और लास्ट टाइप है कि गैल operon का रेगुलेशन कैसे होता है। उसमें ये रेगुलेशन होता है सीआरपी और सीएमपी के कॉम्प्लेक्स से, यानी सीआरपी और साइक्लिक एएमपी के कॉम्प्लेक्स से, जिसको हम सीसीसी भी कहते हैं। इसमें ये जो सीआरपी और साइक्लिक एएमपी है ये बाइंड कर जाता है एक्टिवेशन सीक्वेंस से, यानी माइनस थर्टी फाइव रीजन पे जो एक्टिवेटर सीक्वेंस है उससे बाइंड कर जाता है, जिसकी की वजह से जो पी टू साइट है वहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज जो है वो ओपन प्रमोटर कॉम्प्लेक्स नहीं बना पाता और उसका ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप हो जाता है। लेकिन जो पी वन की साइट है वहाँ पे ये क्लोज्ड कॉम्प्लेक्स बनाने में हेल्प कर देता है और बाद में ये आइसोमराइज होके ओपन कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से पी टू जो है वहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप हो जाता है, लेकिन पी वन में ट्रांसक्रिप्शन ऑन हो जाता है। लेकिन अगर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन मीडियम में ज़्यादा होगी तो जैसा कि हमने लैक्टोज operon में पढ़ा है, सीआरपी और साइक्लिक एएमपी की कंसंट्रेशन कम होगी तो उस टाइम पे पी वन जो है वो रिप्रेस्ड रहेगा और पी टू से ही बेसल लेवल ऑफ ट्रांसक्रिप्शन होगा, जो कि बाइनरी कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करेगा in absence of cyclic AMP and CRP complex. तो जो हम इस जो हमारा सीएएमपी है और इसका रिसेप्टर प्रोटीन है सीआरपी कॉम्प्लेक्स, ये एनहेंस कर देता है पी वन पोजीशन प्रमोटर पे ट्रांसक्रिप्शन को और रिप्रेस करता है पी टू पोजीशन पे ट्रांसक्रिप्शन को। ये किस प्रकार से एक्ट करता है, जैसे कि यहाँ पे हमारा आरएनए पॉलीमरेज और यहाँ पे मैंने बताया था कि अल्फ़ा सीटीडी का इससे कांटेक्ट नहीं हो पाता, तो हमारा ये सीआरपी और साइक्लिक एएमपी का कॉम्प्लेक्स क्या करता है, बीच में यहाँ पे एक्टिवेटर सीक्वेंस पे बाइंड कर जाता है, जिसकी वजह से ये अल्फ़ा सीटीडी जो है वो आरएनए पॉलीमरेज के कांटेक्ट में आ जाता है और पी वन का ट्रांसक्रिप्शन ऑन हो जाता है। पर क्योंकि ये यहाँ पे बाइंड हो गया है, इसकी वजह से जो पी टू पे आर एन ए पॉलीमरेज है उसका जो बाइंडिंग है वो पॉसिबल नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से पी टू जो है वो रिप्रेस्ड हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा galactose operon का चैप्टर फिनिश होता है। नेक्स्ट, हाँ, अगर इस टॉपिक में आपकी कोई भी क्वेरी है या क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। अगर आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक को डिटेल में समझना है तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट वीडियो मेरा होगा नाइट्रोजन फिक्सेशन पे, जो कि बहुत ही डिमांड में है टॉपिक। आपने कई बार मुझे कमेंट बॉक्स में नाइट्रोजन फिक्सेशन को, अ, एक्सप्लेन करने के लिए मेंशन किया है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो नाइट्रोजन फिक्सेशन पे समझाऊंगी। अगर आपको मेरे वीडियोस समझ में आ रहे हैं और आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इनको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे चैनल का नाम है Biotechnology lessons by doctor Shaifali Mathur.